Hello friends, welcome to my YouTube channel. ये CSAT 2021 PYQ series का तीसरा पार्ट है। पहला और दूसरा पार्ट ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप पहले जाके वो दोनों देखिए, फिर आप इस पार्ट को देखिए। आप डायरेक्टली चलते हैं हम क्वेश्चंस पे।
Question is consider two statements and a question. दो स्टेटमेंट दिया हुआ है हमें और क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या पूछा है? What day is the fourteenth day of the given month. मतलब हमें फोर्टीन्थ डे निकालना है of a given month. Month हमें नहीं पता है कि कौन से मंथ के बारे में बोल रहा। अब स्टेटमेंट पे आते हैं। Statement number one, the last day of the month is a Wednesday. बोला है लास्ट डे वेडनेसडे है। सपोज अब हमें तो ये नहीं पता है कि कौन सा मंथ है, तो नंबर ऑफ डेज भी नहीं पता होगा, क्योंकि हमारा चार फ्लक्चुएशन हो सकता है, तीस हो सकता है, इकतीस हो सकता है, अट्ठाईस हो सकता है, लीप ईयर में ट्वेंटी नाइन हो सकता है फरवरी। तो ये चार तरीका, चारों पॉसिबिलिटी है। तो वेडनेसडे लास्ट डे किसी भी दिन हो सकता है। तो इस हिसाब से तो हम नहीं बता सकते कि फोर्टीन्थ डे कौन सा है। सो स्टेटमेंट वन अलोन सफिशिएंट नहीं है। आते हैं स्टेटमेंट टू पे। The third Saturday of the month is the seventeenth day. So seventeenth day जो है वो थर्ड सैटरडे है, मतलब ये सैटरडे है। और हमें पता है हर सेवन डे के ड्यूरेशन पे डे हमारा सेम होता है। इसका मतलब जो टेंथ डे होगा वो भी सैटरडे होगा, जो टेंथ डे है वो भी सैटरडे है, टेन से कम थ्री डे है, थर्ड ऑफ the month है वो भी सैटरडे है। इसका मतलब यहाँ से हमें पता चल रहा है कि थर्ड सैटरडे हमारा सत्रह तारीख को है, तो हमें चौदहवां दिन निकालना है। तो अगर दसवां दिन सैटरडे है तो यहाँ से चार आपको ऐड कर देना होगा, चौदहवां दिन आपका क्या हो जाएगा, संडे, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे। मतलब दसवां सैटरडे है, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह हमारा वेडनेसडे हो गया। दैट मीन्स स्टेटमेंट टू से केवल हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं कि what is the fourteenth day, और स्टेटमेंट वन का तो जरूरत नहीं है because statement one कुछ नहीं हमें बता रहा। सो हमारा आंसर हो जाएगा option number B, that is statement two alone is sufficient to answer the question. Question is which day is tenth October दो हज़ार सत्ताईस। तो हमें कैलकुलेट करना है कि टेंथ अक्टूबर दो हज़ार सत्ताईस कौन सा डे है। सो, ऐसे क्वेश्चन में सिंपल अप्रोच हमारा होता है कि कोई एक हम लोग रेफरेंस डे ले लेंगे, उस रेफरेंस डे से जो डे हमें निकालना है, जैसे यहाँ दस अक्टूबर निकालना है, इन दोनों के बीच में नंबर ऑफ डेज कैलकुलेट कर लेंगे कि कितना नंबर ऑफ डेज है, और उसे सेवन से डिवाइड कर देंगे। डिवाइड होने के बाद जो रिमाइंडर आता है, अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो जिस जो रेफरेंस डे हम लोग माने थे वो सेम डे हो जाएगा। जैसे संडे हम लोग मान रहे हैं रेफरेंस डे और रिमाइंडर जीरो आ गया तो संडे ही आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है हर सातवें दिन डे रिपीट होता है। तो उसी अप्रोच से हम लोग चलेंगे क्वेश्चन। सपोज हम रेफरेंस डे मान रहे हैं एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस, जो कि आज का दिन है जिस दिन मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। सो आज है हमारा मंडे।
अब हमें निकालना 2024 है तो 2025, 2026, 2027 तक निकालना है। पहले हम 1 अप्रैल तक ही कैलकुलेट करेंगे। सो हमें पता है कि 2024 लीप ईयर है, बट फरवरी महीना हम लोग स्किप कर चुके हैं, वो पहले चला जा चुका है, तो लीप ईयर इफेक्ट नहीं आएगा। मतलब 2025, 26, 27, 2027 तीनों लीप ईयर नहीं है, मतलब तीनों में 365 दिन ही होगा। तो 3 साल है हमारा, 365 इंटू तीन, पहले ये डेज निकाल देंगे, ये हमारा हो जाएगा 15, 18, 1, 19 और ये 10, 1095 हमारा हो जाएगा ये टोटल नंबर ऑफ डेज। ये डेज किस, किसके किसके बीच है, 1 अप्रैल 2024 से 1 अप्रैल 2027 के बीच है। तो मान के चलिए एक डे हम कर कम कर लेते हैं, 31 मार्च तक ही ले लेते हैं, 31 मार्च तक ले लेते हैं कि हमें कैलकुलेट करने में आसानी होगा। तो ये 1 अप्रैल तक का डेट है तो एक माइनस हो जाएगा 1094, ये 31 मार्च तक का है। अब डायरेक्टली हम लोग डे कैलकुलेट कर सकते हैं अप्रैल का, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर। तो अप्रैल में टोटल हमारा 30 डेज़ होता है, मई में 31, जुलाई में 30, सॉरी जून में 30, जुलाई में 31, अगस्त में भी 31 और सितंबर में 30। सो इसे कैलकुलेट कर लेते हैं, ये हमारा हो जाएगा 3 और ये 6 18, 183। और हमारा 1094 आया था, 1094 31 मार्च तक था और हम इसे 183 का ऐड कर दिए, ये हो गया 7, नौ आठ सत्रह, एक दो हुआ और यहाँ एक, बारह सौ सतहत्तर डे। मतलब 1 अप्रैल 2024 से लेकर 30 सितंबर, ये 30 सितंबर तक है, ये हमारा इतना आ गया। हमें 10 अक्टूबर चाहिए, तो हम लोग यहाँ लिख लेते हैं 10 अक्टूबर 2027 चाहिए, मतलब 10 दिन हमें और ऐड करना होगा क्योंकि अभी सितंबर एंड में हम लोग यहाँ 10 और ऐड कर देंगे, तो हमारा हो जाएगा ये 7 और ये 8 और ये 2, ये हमारा टोटल नंबर ऑफ डेज आ गया बिटवीन 1 अप्रैल 2024 टू 10 अक्टूबर 2027। अब हम लोग रिमाइंडर निकाल लेंगे 7 से, अगर इसको हम 7 से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर कितना आएगा, तो 7 से एक बार में जाएगा 7, 5 का 5 बचेगा 58, सो 7 अठे छप्पन, तो यहाँ 2 27, तो सात दूनी चौदह, सात तिहाई इक्कीस, मतलब हमारा रिमाइंडर बच जाएगा 6। ये हमारा रिमाइंडर हुआ। और हम लोगों ने कौन सा दिन माना था, रेफरेंस डे मंडे, मतलब मंडे से हमें 6 दिन आगे करना होगा। तो हमारा मंडे पहला हो गया, 6 दिन आगे करेंगे, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, मतलब ये पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, मतलब ये जो संडे है ये हमारा 10 अक्टूबर वाला दिन होगा, मतलब हमारा आंसर हो जाएगा ए, संडे।
Question is, consider two statements and four conclusion given. You have to take in the statement to true even if it seems at variance from commonly known facts. Read all conclusion and then decide the given conclusion follows. So ये क्वेश्चन हमारा स्टेटमेंट और कंक्लूजन का है। तो पहले दो स्टेटमेंट को डिकोड करते हैं। पहला स्टेटमेंट क्या है, some greens are blue. So मान लेते हैं कि ये एक सर्कल वेन डायग्राम बनाएंगे, सेम कलर से बनाएंगे तो आसानी होगा समझने में। सो, ये डायग्राम बन गया कि सम ग्रीन्स आर ब्लू. मैं नाम नहीं लिख रहा हूँ, आप कलर से समझ जाइएगा कि this is green, this is blue. So ये है जो some greens are blue. Next है some blues are black. So some blues are black है तो यहाँ दो तीन कंडीशन हो सकता है। एक तो यहाँ इंटरसेक्शन हो सकता है, सम ब्लूज आर ब्लैक, ये वाला पार्ट है ब्लू है और ब्लैक भी है। दूसरा हमारा ऐसा भी इंटरेक्शन हो सकता है, इसमें भी सम ब्लूज आर ब्लैक है, मतलब ये हमारा टोटल वेन डायग्राम बन गया हमारे ये दो स्टेटमेंट्स है। अब आते हैं हम लोग कंक्लूजन पे। हम लोग कलर चेंज कर लेते हैं कि कंक्लूजन हमें पता चले। First, some green, some greens are black. So बोला गया है कि सम ग्रीन जो है वो ब्लैक है। सो, अगर हम लोग ये ग्रीन कंसिडर करते हैं, यहाँ वाला पार्ट वाला ग्रीन या यहाँ वाला पार्ट वाला ग्रीन कंसिडर करते हैं, ये ब्लैक के अंदर है, इसका मतलब है कंक्लूजन वन फॉलो कर रहा है। नेक्स्ट आते हैं कंक्लूजन टू पे, no green is black. So second है कि no green is black. So हमारा यहाँ पर दिख रहा है ये जो रेड वाला पहले हम लोग कंसिडर किए थे, ये तो ग्रीन ब्लैक है ही, तो यहाँ पर ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा कि नो ग्रीन इज ब्लैक. यहाँ दिख रहा है कि ये वाला पार्ट में है, ये ग्रीन भी है और ब्लैक भी है। Third, all greens are black. तो ऑल ग्रीन ब्लैक नहीं, अगर सपोज ये वाला पार्ट हम खरीद कंसिडर कर रहे हैं, ये ग्रीन है लेकिन ब्लैक नहीं है, मतलब थर्ड भी गलत है। Four, all blacks are green. तो अगर हम लोग यहाँ भी कंसिडर करें ये पॉइंट या ये वाला पॉइंट कंसिडर करें, ये तो ग्रीन नहीं है लेकिन ब्लैक है, मतलब ये भी गलत है। तो हमारा केवल कंक्लूजन वन जो कि है सम ग्रीन्स आर ब्लैक, ये केवल हमारा फॉलो कर रहा है, इसका मतलब conclusion one only follow. But आप अगर ध्यान से देखें तो कंक्लूजन वन वाला ऑप्शन आपको दिया नहीं गया है, यहाँ पर लास्ट ऑप्शन ही दिया गया है नीदर कंक्लूजन वर, क्योंकि तीन कंक्लूजन फॉलो नहीं किया, वन कंक्लूजन फॉलो कर रहा था। ये सब क्वेश्चन में कभी-कभी क्या होता है कि आंसर कॉम्बिनेशन गलत होता है। यहाँ पर क्या जो होता है ना, सम ग्रीन्स जो दिया हुआ है इसमें कंफ्यूजन हो जाते हैं कभी-कभी स्टूडेंट लोग। तो अब जैसे हमने क्या किया कि सम ग्रीन्स को, मैं एक बार कलर और चेंज कर लेता हूँ, हम लोग सम ग्रीन्स को यहाँ वाला ग्रीन कंसिडर किया, इस हिसाब से हमारा स्टेटमेंट ट्रू हो गया। लेकिन अगर हम लोग ये ग्रीन कंसिडर कर दिए सम ग्रीन्स आर ब्लैक, तो यहाँ पर स्टेटमेंट ये फॉल्स हो जाएगा। अगर यहाँ पर स्टेटमेंट एक्चुअल यूपीएससी को देना चाहिए कि डेफिनेटली या सर्टेनली, ये वर्ड डालना चाहिए कि अगर ये वर्ड डालेगा डेफिनेटली सर्टेनली तब ये स्टेटमेंट गलत होगा। अगर ऐसे अगर देगा कि सम ग्रीन्स आर ब्लू, तो ये तो सो दिख रहा है आपको कि ये वाला जो पार्ट है हमारा ये सब ग्रीन भी है और ब्लैक भी है, तो इस हिसाब से आंसर हमारा वन कंक्लूजन सही होना चाहिए। बट यूपीएससी ने ऐसा कोई ऑप्शन दिया नहीं है, इस कारण से हम लोग जाएंगे
लास्ट ऑप्शन से ही। बट आप लोग ये ध्यान रखिएगा कि अगर ऐसे स्टेटमेंट में जहाँ सर्टेनली आता है तो वहाँ वहाँ आप देखिएगा कि कोई भी ऐसा पॉसिबिलिटी आ रहा जहाँ पर वो कंडीशन फॉल्स हो रहा है, अगर आ रहा है तो वो कंडीशन ही फॉल्स हो जाएगा। लेकिन यहाँ सर्टेनली अगर नहीं लिखा है, सिंपल ऐसा ही लिखा है सम ग्रीन्स आर फॉल्स, तो कोई भी आप पॉसिबिलिटी देख लीजिएगा कि अगर कोई भी पॉइंट आप ले रहे ग्रीन में, अगर वो ब्लैक है, वो आपका ब्लैक है, तो वो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। अब ये 2021 का क्वेश्चन चल रहा है तो अभी यूपीएससी ऐसा कन्फ्यूजन क्वेश्चन पूछता नहीं है, बट आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। Question is what is the value of x in the sequence. So पहले हम सीक्वेंस लिख लेते हैं, 2 7 22 67 202, ये हमें फिल करना है एंड हमारा 1822 है। कभी भी आपको सीक्वेंस मिले ऐसा तो सबसे पहला अप्रोच आपका होना चाहिए कि इन दोनों का रिलेशन कैसे स्टैब्लिश करेंगे, कुछ मल्टीप्लाई करेंगे कुछ ऐड करेंगे। हमारा जनरल ट्रेंड यही होता है, मैक्सिमम में यूपीएससी ऐसा ही देता है। तो सपोज इसमें ट्राई करते हैं two into three plus one, इसका मतलब है इसको 3 से मल्टीप्लाई करके एक ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है। दूसरा सीक्वेंस देखेंगे, अगर सेम अप्लाई कर रहे हैं, 7 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस 1 तो ये 22 आ जा रहा है, 7 या 21 और एक 22, 22 को भी वही करेंगे, 22 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 66 प्लस 1 67, 67 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 67 इंटू थ्री हमारा कितना हो जाता है 21 2 18 19 20, 201 आ जाता है, मतलब 1, 202 हमारा सही है। तो हमारा नेक्स्ट क्या होगा, 202 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे दैट इज 606 plus 1 that is 607, ये हमारा आंसर हो जाएगा। लास्ट वाला भी हम क्रॉस चेक कर लेते हैं आ रहा कि नहीं। 607 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारा हो जाएगा 21 और छः तिया अठारह प्लस वन अठारह सौ बाईस, मतलब ये सीक्वेंस हमारा फॉलो कर रहा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा सी। सो मैंने जो बताया, जब भी आपको ऐसा सीरीज दिखे तो आप ट्राई कीजिए पहले दो में ही आप कुछ मल्टीप्लाई और कुछ सम का करके अरेंजमेंट कीजिए, मैक्सिमम केसेस में ये आंसर ही यही पैटर्न बनता है। Question is Jay and Vijay spend an equal amount of money to buy some pens and special pencils of same quality from the same store. If Jay bought 3 pens and 5 pencil, suppose Jay ने 3 pens, that means अगर पेन का वैल्यू हम x ले लेते हैं और पेंसिल का वैल्यू y ले लेते हैं, 5y। सो ये जय ने बाई किया उतने प्राइस से। Then Vijay bought 2 pen and 7 pencil, तो विजय ने 2 pen that is 2x plus 7y, ये और दोनों सेम अमाउंट में बाई किया गया है। Then which of the following are correct. So ये दोनों दो इक्वेशन मान लेते हैं, फर्स्ट एंड सेकंड। सिंस हमें पता है दोनों का अमाउंट सेम था, सेम रुपीज़ में उन लोगों ने खरीदा है, तो दोनों इक्वेशन को हम इक्वेट कर सकते हैं। तो यहाँ हम लोग लिख लेंगे, फर्स्ट इक्वेशन हमारा आ गया and second equation two x plus seven y. X हमारा इस तरफ चला गया और वाई को हम इस तरफ रहने देते हैं।
ये x हो गया और ये हमारा टू वाई हो गया। ये हमारा फाइनल स्टेटमेंट आ चुका है। अब हम स्टेटमेंट पे देखते हैं। A pencil cost more than a pen. So यहाँ से क्या पता चल रहा है, x जो है वो पेन का प्राइस है और y जो है ये पेंसिल का प्राइस है। सो इससे क्या पता चल रहा है, जो पेन का प्राइस है वो two times of the pencil का प्राइस है। इसका मतलब पेन का प्राइस ज़्यादा है और यहाँ पर लिखा हुआ पेंसिल का प्राइस ज़्यादा है, मतलब ये गलत हो गया। Second, a price of pencil is equal to that of the pen, ये तो गलत है बिकॉज टू टाइम्स है, गलत हो गया। Third, a price of pen is two times the price of pencil. So यहाँ यही स्टेटमेंट हमारा है कि the price of pen is two times that of the pencil, मतलब सी हमारा सही हो जाएगा। सो आंसर इसका हो जाएगा C. Question is P scored 40 marks more than Q in an examination. So यहाँ हम एक इक्वेशन बना लेते हैं, P और Q ही वेरिएबल लेते हैं। P scored 40 मार्क्स मतलब Q जितना लाया है उससे प्लस 40। नेक्स्ट बोला है if Q scored 10% less marks than P, so Q ने 10% Q ने 10% लेस मार्क्स स्कोर किया है Q से, then how much did Q score. ऐसे क्वेश्चन में पहले Q के तरफ से हम एक इक्वेशन को रिसफल करते हैं। So Q is equal to P minus forty, इसका मतलब है Q ने 10% कम किया है, तो ये जो 40 मार्क्स होगा ये 10% होगा। सो अगर 40 10% है तो हमारा नेक्स्ट 90% कितना हो जाएगा, अगर ये हम 10% लेके कंसिडर करते हैं तो 90% इसका कितना हो जाएगा, तो 10% आपका 40 है तो 90% हमारा 40 into nine that is 360। So हमारा आंसर हो जाएगा Q ने 360 स्कोर किया है। सो, ये डायरेक्टली इसको क्रॉस चेक भी आप कर सकते हैं। सपोज P का मार्क्स कितना हो गया इस हिसाब से 360, पहला इक्वेशन से 360 प्लस 40, सो P का मार्क्स 400 हो गया। एंड पहला स्टेटमेंट हम लोग फुलफिल कर लिया। दूसरा स्टेटमेंट क्या था, if Q score 10% less, so Q ने सपोज इसका 10%, 400 का 10% कितना होता है 40, तो 40 लेस किया है मतलब 360 लेस किया है, तो ये Q का स्कोर है। यहाँ से भी हम लोगों ने वही निकाला था, ये वाला पार्ट 360। सो ये एक ट्रिक है, आप ये वाला इक्वेशन निकाल लीजिए और ये जो माइनस वाला पार्ट है, ये माइनस वाले, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, ये माइनस वाले पार्ट से आप देख लीजिए कितना परसेंट है, ये 10% लेस है, मतलब 40 जो भी अमाउंट होगा टोटल सम होगा उसका 10% 40 होगा, तो टोटल सम हमारा कितना हो जाएगा 400, तो हमारा P हो जाएगा 400। यहाँ से भी निकाल सकते हैं, P हमारा 400 हो गया तो Q हमारा 400 माइनस 40 360। सो आप किसी भी तरीका से निकाल सकते हैं, ये सिंपल प्योर परसेंटेज का है। आपको तो अगर आप परसेंटेज वाले क्वेश्चंस आप बनाने लगेंगे तो आप ये सब इतना लिखने का ही जरूरत नहीं है, आप मन में ही कैलकुलेट कर सकते हैं। सो ये सब आप हैंड्स ऑन हो जाइएगा इससे।
Question is, a person P ask one of his three friends X as to how much money he had. X replied, if Y gives me 40 then Y will have half as much of as Z. So पहले तीन वेरिएबल ले लेते हैं X, Y, Z। ये variable same amount of money है X, Y और Z के पास है। पहला बोलता है कि X बोलता है if Y gives me 40, so अगर Y 40 दे रहा है तो X के पास X प्लस 40 हो जाएगा और Y के पास Y माइनस 40 हो जाएगा। सो, अगर Y gives me 40 then Y will have half as much of Z. So अगर Y 40 देता है इसके पास हो जाएगा जितना Z के पास है उसका हाफ, मतलब Z by two, मतलब एक इक्वेशन हमारा यहाँ से बन गया। नेक्स्ट देखते हैं, but if Z give me 40 then all three of us have the equal amount. अगर Z X को 40 देता है तो X के पास X प्लस 40 होगा इक्वल टू Z के पास Z माइनस 40 होगा इज इक्वल टू Y, क्योंकि इस सिनेरियो में तीनों के पास सेम है। तो हमारा ये इक्वेशन नंबर वन, इक्वेशन नंबर टू आ गया। सो दो इक्वेशन है, हमें पूछा क्या है कि total amount of money X Y Z है, मतलब X plus Y plus Z निकालना है हमें। सो हम ये दो इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। यहाँ से हमें पता चल जा रहा है y is equal to z minus forty है, तो इसे हम पहले इक्वेशन में पुट करते हैं y के जगह। तो z माइनस फोर्टी और माइनस फोर्टी पहले से है, that is equal to z by two. इसे सॉल्व करेंगे तो z माइनस एट्टी आएगा और right hand side z minus two है, तो फिर और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये ये टू है, नीचे वाला पार्ट टू है, ऊपर z है, तो यहाँ two z minus one sixty is equal to z, ठीक है। ये z इधर आ जाएगा तो केवल z हो जाएगा और वन सिक्सटी उधर चल जाएगा, तो वन सिक्सटी यहाँ पर वैल्यू हो जाएगा। सो एक इक्वेशन हमें z का वैल्यू वन सिक्सटी मिल चुका है, ठीक है। हम ग्रीन से कर देते हैं इसको, ये हमारा एक वैल्यू आ गया। अब इस इक्वेशन में अगर हम ये वाले पार्ट में अगर z का वैल्यू 160 पुट करते हैं यहाँ पर, तो y का वैल्यू हमारा कितना आ जाएगा, 160 माइनस फोर्टी, वन ट्वेंटी। Y का वैल्यू 120 हो गया। अब ये इक्वेशन में x plus forty is equal to y है हमारा, ये इक्वल ही है, मैं साइड में ही लिख देता हूँ यहाँ पर, x plus forty is equal to y है और y हमारा 120 आ गया, तो x कितना हो जाएगा, 120 minus forty that is eighty. So x का वैल्यू हमारा हो गया 80 और हमें निकालना क्या है, x plus y plus z. So eighty plus one twenty two hundred plus ये z one sixty, that means three sixty, तीनों का सम हो गया three sixty. So option number B हमारा आंसर हो जाएगा। Question is in a certain language mathematics is written as, कुछ कोड दिया हुआ है, how is chemistry written as in the code language. ऐसा क्वेश्चन सीसेट का सबसे इजी क्वेश्चन होता है और आप लोग पाँच सेकंड से ज़्यादा इस क्वेश्चन में मत दीजिए, बिकॉज और आप ए बी सी डी लिख के ट्राई मत कीजिए, ट्राई कीजिए ऑप्शन एलिमिनेशन का। जैसे मैथमेटिक्स हमारा मेन अप्रोच क्या होगा, ये जो मैथमेटिक्स है इसमें और केमिस्ट्री में कॉमन ढूंढेंगे। चलिए सबसे पहले देखते हैं मैथमेटिक्स में यह सी आया हुआ है और केमिस्ट्री में भी ये सी आया हुआ है। सो ये मैथमेटिक्स का सी मतलब लास्ट से सेकेंड नंबर है, तो लास्ट से सेकेंड नंबर इसमें क्या है, डी है, मतलब सी के अल्टरनेटिव डी आ रहा है, तो इसका सी के अल्टरनेटिव भी डी आएगा। इसका मतलब है ऑप्शन नंबर ए में है और डी लास्ट में है, मतलब बी और सी नहीं हो सकता, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। अब ए डी बचा हुआ है। आप समझिए मैथमेटिक्स में हमारा, और नेक्स्ट देखते हैं क्या आया, मैथमेटिक्स में आई आया हुआ है, आई, तो आई नीचे से पीछे से तीसरा है, इधर पीछे से तीसरा एच है, तो आई के रिप्लेसमेंट में एच होना चाहिए। तो आई यहाँ हमारा देखेंगे कितने नंबर पे है, एक दो तीन चार पाँचवें नंबर पे, तो पाँचवें नंबर पे हमारा क्या होना चाहिए, एच। तो फर्स्ट ऑप्शन में देखेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, पाँचवें में एच है, लास्ट में देखेंगे one two three four five, पाँचवें में आई है, मतलब ये भी एलिमिनेट हो गया। सो आंसर हमारा हो गया ए। सो ये ऐसा क्वेश्चन हमेशा एलिमिनेशन से करेंगे, ठीक है। Question is at which one of the following times do the hour hand and the minute hand of the clock makes the angle of 180 degree with each other. Suppose ये हमारा क्लॉक है और हमें पूछा है 180 डिग्री आवर हैंड और मिनट हैंड में। पहला लेते हैं सेवन आवर। सो सपोज हमारा यहाँ ट्वेल्व होगा, ये सिक्स होगा, ये अप्रॉक्स सेवन होगा, ठीक है। हम लोग जो जो इम्पोर्टेंट वो बना लेते हैं। ये ऐसे हमारा क्लॉक दिखता है, ठीक है। पहला देखते हैं at seven hour. So seven hour में हमारा क्या होगा अप्रॉक्स, ये ये लाइन ऐसा होगा और ये स्ट्रेट होगा। सो ये तो 180 डिग्री एंगल नहीं बना, तो पहला रॉन्ग हो गया। सेकंड देखते हैं, सेकंड ऑप्शन क्या है हमारा, between seven hour and seven five hour. So ये सात बजे ऐसा बजा रहेगा और सात पाँच में क्या होगा, हमें पता है कि ये एक जो दो नंबर के बीच का डिग्री होता है कितना, टोटल 360 डिग्री है और टोटल 12 नंबर है हमारा। सो दो के बीच में 30 डिग्री होता है, ठीक है। सो अब देखते हैं सात से सात पाँच के बीच में। सो ये जो हमारा सात पाँच के बीच में, ये हमारा मिनट हैंड यहाँ चला जाएगा, मतलब मिनट हैंड ये एक पहले देखते हैं, अगर मिनट हैंड को 360 डिग्री चक्कर लगाता है तो उस टाइम में आवर हैंड जो है वो केवल ये एक ट्रैवल करता है 30 डिग्री। इसका मतलब है मिनट हैंड कितना भी ट्रैवल किया है 30 डिग्री, तो आवर हैंड कितना ट्रैवल करेगा वो हम देखते हैं। तो 360 डिग्री अगर मिनट हैंड ट्रैवल करता है उसमें 30 है, तो अगर 30 डिग्री करेगा तो इसका मतलब है वन डिग्री के लिए 30 बाई थ्री सिक्सटी और 30 डिग्री के लिए इस इसमें 30 इंटू कर देंगे, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा 12 हो गया और ये आपका 5 और 2, दैट मीन्स 2.5 डिग्री केवल हमारा आवर हैंड ट्रैवल करेगा टिल द टाइम आपका मिनट हैंड यहाँ पर है 2.5 डिग्री। सो हम लोग देख रहे हैं यहाँ से ये जो एंगल हमारा कितना बन रहा है, ये एंगल हमारा हो जाएगा 180 माइनस ये जो एंगल है, क्योंकि छः एंगल बनेगा 180 में, तो 180 divided by six that is 30 degree. जो मैंने बताया ये 30 डिग्री एंगल बनता है दो के बीच में, तो ये हमारा हो जाएगा 150 डिग्री और ये हमारा होगा 30 डिग्री। सो ऐसे निकालेंगे और हम लोग देख रहे हैं 2.5 डिग्री बढ़ रहा है, इसका मतलब है मिनट हैंड हमारा यहाँ होगा और आवर हैंड यहाँ से 2.5 आगे बढ़ा होगा, ये एंगल 2.5 होगा। तो इसका मतलब है ये जो एंगल हमारा बनेगा ये 180 नहीं बनेगा, क्योंकि 180 बनने के लिए ये अगर 2.5 बढ़ रहा है तो हमें ये हमारा 30 प्लस 2.5 बढ़ना चाहिए, ये लगभग यहाँ पर आना चाहिए 2.5, तब ये मिनट हैंड बनेगा, यहाँ 2.5 होगा तब ये एग्जैक्टली ये वाला लाइन सीधा हो जाएगा, तो 180 होगा, तो ये गलत हो जाएगा। थर्ड स्टेटमेंट एट 7 5, तो वही सेम स्टेटमेंट दिया, 7 5 में देख रहे हैं कि नहीं 2.5 डिग्री से डिफर आ रहा है, ये भी गलत है। फोर्थ है बिटवीन 7 5 एंड 7 10, तो ये ये आंसर सही हो जाएगा बिकॉज 7 5 से 7 10 जो ट्रैवल करेगा, यहाँ पर ब्लैक से लेते यहाँ से जो ट्रैवल करेगा तो ये जो 2.5 डिग्री का गैप है, हमें पहले से नज़र आ रहा था कि इतना गैप कम है, 180 डिग्री माइनस 2.5 कम है, तो जब ये ये ट्रैवल कर लेगा, हमारा नेक्स्ट 30 डिग्री ट्रैवल करेगा तो नेक्स्ट 2.5 डिग्री यहाँ से ट्रैवल होगा, तो इस केस में ये पॉइंट कब ये 180 डिग्री होके क्रॉस किया रहेगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा D, between 7 5 to 7 10। ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया, लेकिन आप लोग ये ये 2.5 डिग्री एंड यहाँ 30 डिग्री, ये दो को कंसिडर करके आप चलिए कि जब मिनट हैंड 30 डिग्री ट्रैवल करता है तो आवर हैंड 2.5 डिग्री ट्रैवल करता है, तो कब ये दोनों क्रॉस कर रहा है। तो मेन हमारा पर्पस है 7 5 में आप लोग देख लीजिए, 7 5 में क्या हो रहा है, एग्जैक्टली 180 डिग्री माइनस 2.5, 2.5 डिग्री का डिफरेंस हो जा रहा है, मतलब 177.5 डिग्री बन रहा है हमारा एंगल एट 7 5 पे। और उसके बाद 7 5 से 7 10 हो गया, तो सपोज सपोज एक यहाँ पर मैं बता देता हूँ, 7 5 पे हमारा क्या बन रहा है, हमारा एंगल बन रहा है one hundred one eighty minus two point five, मतलब 175.5 डिग्री बन रहा है 7 5 पे, ठीक है। अब 7 10 में हमारा क्या होगा, 7 10 में हमारा होगा, हम जानते हैं 5 मिनट पे आवर हैंड हमारा, सॉरी मिनट हैंड तीस तीस डिग्री आगे जाएगा, इसका मतलब है मिनट हैंड सपोज 7 5 में यहाँ है, तो इसमें आप सपोज 30 डिग्री ऐड कर लीजिए, तो हमारा कितना हो जाएगा 230 ऐड होने से हमारा हो जाएगा 215.5 और हमारा 2.5 ऐड हो जाएगा आवर हैंड में, तो यहाँ अगर हम 2.5 ऐड कर लेते हैं तो ये हमारा हो जाएगा 180। सो आप देख रहे हैं आवर हैंड 180 हो रहा है, उस पॉइंट पे 180 होगा और मिनट हैंड 180 हो के क्रॉस हो गया होगा, 215 चला गया होगा, मतलब 7 5 से 7 10 के बीच में एक बार ये 180 डिग्री बीच में कहीं ना कहीं हुआ होगा। सो ऐसे हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर ये कन्फ्यूज़न लग रहा है आपको तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ये आवर वाला क्वेश्चन, ये जो घड़ी वाला क्वेश्चन आता है हर यूपीएससी में मैंने देखा है एक या दो आता है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। इसे मैं अलग से एक क्लास लेके कंप्लीटली आपको समझा दूंगा, कि एक ट्रिक भी बता दूंगा कि आप डायरेक्टली कैसे आंसर मार सकते हैं। गेस वर्क पे भी मैक्सिमम गेस सही ही होता है, सो उस केस में आप मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताइए, ठीक है। Question is, in an objective type test of 90 questions, 5 marks are allotted for every correct answer and 2 marks are deducted for every wrong answer. So हमारा 90 क्वेश्चंस है और हमारा रेशियो है प्लस फाइव एंड माइनस टू का for the wrong. After attempting all the 90 questions, a student got the sum of 387. That means 387 marks आए हैं उसके। What is the number of incorrect responses? So incorrect response कितना होगा? सो, इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करेंगे आप देखिए। सपोज एक इनकरेक्ट रिस्पॉन्स में हमारा टोटल मार्क्स कितना कट रहा है वो ध्यान दीजिए। अगर क्योंकि 90 का 90 क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है और एक इनकरेक्ट रिस्पॉन्स होगा तो हमें जो प्लस फाइव मिलने वाला था वो नहीं मिलेगा और माइनस टू और घट जाएगा। मतलब टोटल हमारा 7 नंबर का नुकसान हो रहा है टोटल मार्क्स में से। सो एक क्वेश्चन में हमारा नुकसान कितना हो रहा है, माइनस सेवन का, ठीक है, क्योंकि हमारा कर, और टोटल मार्क्स कितना है 90 क्वेश्चन से। अगर आप सब सब सही करते हैं तो आपका मार्क्स कितना हो जाएगा, 90 इंटू फाइव, मतलब 450 आपका टोटल मार्क्स हो जाता है। तो और हमारा आया कितना है 387। सो थ्री चार सौ पचास में से 387 घटा देंगे तो ये हमारा हो जाएगा 3 और ये 6 एंड then this will, मतलब 63 मार्क्स का नुकसान हुआ है हमारा। तो हमें पता है कि अगर एक क्वेश्चन हमारा गलत हो रहा तो 7 मार्क्स का हमारा निगेटिव जा रहा, तो 63 के लिए 63/7 is equal to 9। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर हो जाएगा ए नाइन। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए ना तो आप टोटल मार्क्स कैलकुलेट कर लीजिए कितना है 450, और एक क्वेश्चन गलत होने पे कितना टोटल नुकसान हो रहा है, फाइव माइनस टू, सेवन का टोटल हमारा मार्क्स डिडक्ट हो रहा है। सो इस अप्रोच से आप बहुत जल्दी बना लेंगे answer. Question is, consider the following addition problem. Three P three P plus four P plus P P plus P P is equal to R Q two, where P Q R are different digits. What is the arithmetic mean of all the such problem? Arithmetic mean आपको पता है, सपोज नंबर होता है ए बी सी नंबर है तो अरिथमेटिक मीन हो जाता है addition divided by total number 3। ये अरिथमेटिक मीन का फॉर्मूला होता है। सो अभी अभी हम लोग इसका पॉसिबिलिटी निकालेंगे, ठीक है। सो हम लोग इसको इक्वेशन को ऐसे कुछ लिख देते हैं, four P P P and one more P and that is equal to R Q two. So अगर हम यूनिट डिजिट देख रहे हैं ध्यान से तो इसको 4 टाइम पी है, 4 टाइम पी हमारा आ रहा है, और P is a P Q R is a different digits. So P का वैल्यू हमारा कुछ भी हो सकता है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, इसमें से कुछ भी वैल्यू पी का ले सकते हैं। अब हमें ऐसा पी का वैल्यू लेना है जिसका 4 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हमारा 2 आना चाहिए।
ये हमारा पर्पस है। सो हम लोग चेक करते हैं कितना वैल्यू पॉसिबल है। अगर वन लेते हैं तो फोर आएगा, टू लेते हैं एट आएगा, थ्री लेते हैं तो थ्री इंटू फोर ट्वेल्व आता है, मतलब टू आ रहा है, मतलब थ्री एक पॉसिबल वैल्यू हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, चार लेंगे तो चार चार सोलह हो गया, छः आया नहीं हुआ, पाँच लेंगे तो बीस आएगा नहीं होगा, छः चौके चौबीस होता है ये भी नहीं होगा, सात चौके अट्ठाईस नहीं होगा, आठ चौके बत्तीस होता है, मतलब बत्तीस का यूनिट डिजिट टू होता है, मतलब बत्तीस भी आठ भी हो जाएगा, तो यहाँ आठ हो गया। नौ लेंगे तो नौ चौके छत्तीस, तो छः आएगा लास्ट, मतलब नहीं होगा, मतलब पी का पॉसिबल वैल्यू थ्री और एट है। अब यहाँ पर एक बार थ्री पुट करते हैं, एक बार एट पुट करते हैं। चलिए अभी ये इक्वेशन में थ्री पुट करते हैं पी के जगह, थर्टी थ्री हो गया, forty three, thirty three, thirty three, इसे कैलकुलेट करते हैं तो ये बारह हो जाएगा, एक कैरी हो गया तो ये तीन तीन नौ दस चार चौदह, वन फोर्टी टू आ गया जब हम थ्री पुट किए। अब नेक्स्ट आते हैं, सपोज हम लोग एट पुट करते हैं पी के जगह पे इस इक्वेशन में, सो थर्टी एट, फोर्टी एट, एटी एट और एटी एट, सो आठ चौके बत्तीस, तीन कैरी, आठ दूनी सोलह, चार बीस, तीन और तीन छब्बीस, मतलब दो सौ बासठ। हमारा दो नंबर आ चुका है, एक सौ बयालीस और दो सौ बासठ। और अभी हमें इसका अरिथमेटिक मीन निकालना है, तो हमने फार्मूला देखा है अरिथमेटिक मीन का क्या होता है, जितना नंबर होता है उसे सबको ऐड कर देते हैं डिवाइडेड बाई फ्रीक्वेंसी, मतलब कितने बार आया है। सो इसमें दो ही नंबर आया है, तो इसका अरिथमेटिक मीन हो जाएगा हमारा 142 प्लस 262 डिवाइडेड बाई 2, तो 142 से इसको ऐड कर देंगे तो 4 10 और इधर 4 divided by 2, that is 202। ये हम देख लेंगे कौन सा ऑप्शन है, ये हमारा ऑप्शन नंबर सी है। सो ऐसे हम कैलकुलेट कर लेंगे। Question is consider the following multiplication problem. ये हमें दिया है P Q into three is equal to R Q Q, where P Q R are different digits and R not is equal to zero. और हमें कैलकुलेट करना है P plus R divided by Q का वैल्यू। सो सबसे पहले हम इक्वेशन लिखते हैं, क्या है, P Q into three that is equal to R Q Q. So इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि क्यू का मल्टीप्लिकेशन थ्री के साथ, हम यहाँ पॉसिबिलिटी देखेंगे। क्यू हम लोग जानते हैं कि हमारा कोई भी नंबर हो सकता है, क्यू वन टू थ्री से लेकर कुछ भी नंबर हो सकता है। सो हम लोग क्यू का पहले पॉसिबिलिटी देखते हैं, one two three four five six seven eight nine, इसमें से कुछ भी क्यू हो सकता है। अब हम लोग एक एक को चेक करते हैं। अगर क्यू का वैल्यू वन रखते हैं तो हमारा थ्री से मल्टीप्लाई करने पे यूनिट डिजिट सेम आना चाहिए, तो वन होगा तो हमारा थ्री हो जाएगा, तो यूनिट डिजिट सेम नहीं है। टू रखेंगे तो छः हो जाएगा, ये भी नहीं है। तीन रखेंगे नौ होगा, तीन इंटू तीन नौ। चार रखेंगे तो बारह होगा, टू हो जाएगा। पाँच रखेंगे तो पंद्रह होगा, ये वाला पाँच पॉसिबल है क्योंकि क्यू का फाइव रखने से जो पंद्रह आ रहा, पंद्रह का भी यूनिट डिजिट फाइव है, मतलब क्यू का पॉसिबल वैल्यू फाइव है। और देखते हैं
छः रखेंगे तो छः तिया अठारह, पॉसिबल नहीं है, छः और आठ है। सात रखेंगे तो सात तिया इक्कीस हो रहा, तो सात और एक अलग है। आठ रखेंगे तो आठ तिया चौबीस है, तो आठ और चार अलग है। नौ रखेंगे तो नौ तिया सत्ताईस, नौ और सात अलग है। मतलब क्यू का हमारा फिल्टर हो गया वैल्यू कि क्यू का वैल्यू यहाँ फाइव ही होगा। सो अब इस इक्वेशन को रिसफल करते हैं, जो जो वैल्यू में मिल गया है वो लिख के। सो हमारा इक्वेशन ऐसा कुछ हो जाएगा फाइव फाइव। अब यहाँ से डिकोड करके पी आर भी पॉसिबल निकाल सकते हैं हम लोग। पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच, एक कैरी बचा होगा, और पी इंटू थ्री मतलब P into three is equal to हमारा कितना हो जाएगा, P into three plus one, that means ये वाला मिटा देते हैं, P into three plus one is equal to R five, ये हमारा वैल्यू है। ठीक है, अब यहाँ पर हम पॉसिबल वैल्यू देखते हैं हमारा क्या है, P plus are का वैल्यू हमें निकालना है डिवाइडेड बाई Q। तो यहाँ भी अब हम P का पॉसिबल वैल्यू देख लेते हैं हम लोग क्या क्या हो सकता है। P का पॉसिबल वैल्यू यहाँ देखते हैं, one two three four five six seven eight nine, ये सब में हमें क्या करना है, P को थ्री से इंटू करना, प्लस वन करना है और हमारा यूनिट डिजिट फाइव आना चाहिए। अगर वन लेते हैं तो तीन एक चार गलत नहीं आएगा। अगर टू लेते हैं तीन दूनी छः एक सात नहीं आ रहा। तीन लेते हैं नौ एक दस नहीं आ रहा। चार लेते हैं चार तीन बारह एक तेरह, इसमें भी नहीं है। पाँच लेते हैं तो पंद्रह एक सोलह नहीं आ रहा। छः लेते हैं तो छः तिया अठारह एक उन्नीस, ये भी नहीं आ रहा। सात लेते हैं तो सात तिया इक्कीस प्लस एक बाईस, तब भी नहीं है। आठ लेते हैं आठ तिया चौबीस प्लस एक पच्चीस, मतलब आ रहा है। तो पी का एक पॉसिबल वैल्यू आठ है। नौ ट्राई करते हैं, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, मतलब पाँच नहीं आ रहा, मतलब पी का वैल्यू भी हमारा यहाँ से फिल्टर हो गया, पी का वैल्यू आठ हो गया। तो यहाँ पर हमारा चौबीस प्लस आठ अगर पी का वैल्यू रखते हैं तो आठ तिया चौबीस प्लस एक पच्चीस, तो यहाँ से आर का वैल्यू भी हमारा क्या आ गया टू। तो अब तीनों वैल्यू फिल्टर हो गया, तीनों वैल्यू हम एक साथ लिख लेते हैं। सो हमारा फाइव आ, क्यू का वैल्यू फाइव आ गया था, पी का वैल्यू हमारा आठ आया है और हमारा आर का वैल्यू आ गया यहाँ पर, सॉरी यहाँ टू, आर का टू आ गया, ये तीन वैल्यू आ चुका है। अब हमारा इक्वेशन क्या है, P plus R. So P plus R क्या हो गया, पी एट है प्लस आर हमारा टू है डिवाइडेड बाई क्यू हमारा फाइव है, तो ये हमारा ten divided by five that is two. So हमारा ऑप्शन नंबर बी। ऐसे एलिमिनेट करके हम ऑप्शन निकाल। Question is there are three points P Q R on a straight line such that P Q ratio Q R is equal to three by five. So सबसे पहले रेशियो लिख लेते हैं, P Q ratio Q R is equal to three is to five. If n is the number of possible values of P Q ratio P R then what is the n equal to. So सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये रेशियो जो दिया हुआ है हमारा P Q ratio Q R, इसका हम पॉसिबल स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। सो, सबसे पहले हमारा एक ये पॉसिबिलिटी है, हमारा P यहाँ हो जाएगा एंड
क्यू आर हम लोग लास्ट में रखते हैं और क्यू बीच में रखते हैं, क्यू। सो इसे हमारा पी क्यू कितना है, थ्री है, एंड क्यू आर हमारा कितना है, पाँच है। एक ये हो गया। इसको अगर हम लोग रिवर्स कर देते हैं, सो रिवर्सल हमारा आर इधर हो गया, पी यहाँ हो गया, और हमारा यहाँ पर बीच में हम क्यू रख दिए, तो यहाँ पर पी क्यू कितना है, तीन है और ये पाँच है। ये दो लाइन हमारा बन गया। अब सपोज यहाँ पर क्यू आर का वैल्यू पाँच है, तो हम लोग एक लाइन क्यू आर को भी दे सकते हैं, this is Q, this is R, और बीच में कहीं पी बना देते हैं, तो पी क्यू थ्री है तो यहाँ पर हम लगभग पी बना दिए, तो इस केस में पी क्यू थ्री यहाँ आ गया और ये क्यू आर हमारा ये टोटल कितना है, फाइव है। ये थर्ड हमारा हो गया। एक और बना सकते हैं हम लोग, यहाँ पर ब्लैक से बना देते हैं कि हमारा अरेंजमेंट अलग है, हम लोग आर इस तरफ रख लिए, क्यू इस तरफ रख लिए और पी यहाँ पर रख लिए कहीं पी। सो इस केस में भी ये पी क्यू जो है हमारा थ्री हो गया और क्यू आर दैट मीन्स ये टोटल नंबर ये फाइव हो गया। सो ये हमारा चार तरह का स्ट्रेट लाइन पॉसिबल है। अब आ जाते हैं रेशियो पे, क्या रेशियो में पूछा हुआ है हमें। रेशियो पूछा है P Q ratio P R का। सो इसका हम लोग पॉसिबल वैल्यू देखेंगे चारों स्ट्रेट लाइन पे। पहला स्ट्रेट लाइन पे देखते हैं क्या होता है। पी क्यू मतलब पी क्यू ये तीन है, ratio P R, P R मतलब ये ये फाइव प्लस थ्री एट है, मतलब पहला वाले केस में हमारा क्या आ रहा, थ्री रेशियो एट। अब सेकंड केस देखते हैं, ये वाला, इसमें पी क्यू कितना है, पी क्यू यहाँ तीन है और पी आर, पी आर यहाँ एट है, यहाँ पी आर फाइव है, तो हमारा three is to five. Third ले लेते हैं, थर्ड हमारा, सॉरी यहाँ पी आर फाइव नहीं है, सेकंड वाले में थोड़ा गलती हो गया, पी आर हमारा ये थ्री प्लस फाइव ये दोनों मिला के हैं, सो थर्ड सेकंड वाले में भी एट होगा। देन हम आते हैं थर्ड पे। थर्ड में हमारा पी क्यू कितना है, पी क्यू हमारा यही है सिर्फ थ्री, एंड पी आर देखेंगे तो पी आर ये वाला पार्ट हो गया हमारा, तो ये टोटल जब फाइव है और ये थ्री हो गया, मतलब ये टू होगा, three is to two. Fourth वाले केस देखेंगे, लास्ट केस, इसमें पी क्यू देखेंगे तो पी क्यू हमारा पी क्यू ये थ्री है बस, थ्री इज टू, और यहाँ पर पी आर देखेंगे तो पी आर हमारा पी आर ये पार्ट है, मतलब फाइव माइनस थ्री ये टू हो गया, three is to two. So N का, एन कितना टोटल यूनिक वैल्यू कितना आया, एक हमारा यूनिक वैल्यू आया है three is to two and second unique value आया है थ्री इज टू एट, मतलब एन का केवल दो यूनिक वैल्यू आया है। सो आंसर हमारा एन का वैल्यू हो जाएगा बी टू।
इस क्वेश्चंस के साथ ही CSAT 2021 PYQ series का पार्ट थ्री कंप्लीट होता है। अब केवल पार्ट फोर बच जाता है, जो कि ऑलरेडी मैं बनाकर अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूं, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।